अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही अलग तरीके से बनाएँगे हम। ये खाने में बहुत टेस्टी और बनाने में बेहद आसान है। आप इसे रोटी, चपाती या फिर आप इसे चावलों के साथ भी खा सकते हैं, जो कि हर किसी के साथ ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने भगोने में पानी रख दिया है। इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के आलू जो हमने इस तरीके से कट कर लिए हैं। इसमें डाल देंगे। क्वार्टर टी स्पून इसमें डाल देंगे हल्दी। आलूओं को कवर कर देंगे और इसमें बॉईल आने देंगे। आलू यहाँ पर 60 से 70 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे मटर जो कि हमने एक कप ली है। इन दोनों चीज़ों को हम जब तक उबाल लेंगे जब तक ये पूरी तरीके से पक नहीं जाती, यानी कि पूरी गल नहीं जाती। तो यहाँ पर तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं, आलू और मटर दोनों अच्छी तरह गल चुके हैं तो इन्हें हम छान लेंगे, यानी कि नितार लेंगे। फिर से हमने भगोना रख दिया है, यहाँ पर क्वार्टर कप इसमें हम तेल डाल देंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे वन टीस्पून जीरा। अब इसमें डाल देंगे दो बड़े प्याज जो हमने बारीक चॉप कर लिए हैं और दो हरी मिर्ची जो हमने कट कर ली हैं। प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। प्याज के अंदर ही हम नमक नमक डाल देंगे ताकि प्याज जो जल्दी से गोल्डन हो जाए। तो यहाँ पर हमने वन टीस्पून से थोड़ा कम नमक डाल दिया है यहाँ पर। नमक डालने से प्याज बहुत जल्दी ब्राउन होता है। प्याज जब ब्राउन हो जाएगा इसमें तो डाल देंगे वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको भून लेंगे अच्छी तरह से। लहसुन अदरक को भून लेने के बाद अब इसमें डाल देंगे कुछ मसाले। इसमें डाल देंगे क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर जो कि भुना हुआ है, क्वार्टर टी स्पून इसमें डाल देंगे गरम मसाला। पहले मसाले को कुछ सेकंड भूनेंगे हम इस तरीके से। मसाला भून लेने के बाद इसमें डाल देंगे दो बड़े टमाटर जिनको हमने मिक्सी में पीस लिया है। टमाटर डालकर अच्छी तरह से हम भून लेंगे जब तक कि ये तेल नहीं छोड़ देता मसाला। मसाला अच्छी तरह से भून चुका है और इसने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे, क्वार्टर गिलास। पानी डालने के बाद यहाँ पर हम दो से तीन आलूओं के टुकड़े लेंगे इस तरीके से उबले हुए। इनको हल्का सा हाथ से मैश करेंगे और ग्रेवी के अंदर मिला देंगे।
इस तरीके से ग्रेवी में बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है। ग्रेवी में उबाल आ चुका है अच्छी तरह से। अब इसमें डाल देंगे आलू और मटर। इसको मिक्स करेंगे। लो हीट पे पकने देंगे इसे तीन से चार मिनट, ताकि मसाले के साथ आलू जो मटर है अच्छी तरह से मिक्स तीन से चार मिनट इसे पकते हुए हो गए हैं मीडियम हीट पर। अब देखें यहाँ पर हमारे जो आलू मटर है उसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनी है और एकदम मिक्स हो गए हैं। अब इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद इसमें डाल देंगे दो टीस्पून देसी घी। इसको मिक्स कर देंगे। तो गैस को हमने बंद कर दिया है और देखिए हमारी सब्ज़ी बहुत अच्छी बन के तैयार हुई है और इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनी है। इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो इसे हम सर्व कर लेंगे। इस पर हल्का सा धनिया डाल देंगे हम। तो देखिए बहुत ही मज़ेदार आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है और ये बहुत टेस्टी बनी है, बिल्कुल सिंपल तरीके से। लेकिन जब आप इसको हमारे तरीके से बनाएँगे तो इंशाल्लाह सबको ही बेहद पसंद आएगी और ये बहुत अच्छी लगेगी। तो ट्राई करें इस रेसिपी को और आपको रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएँ। साथ ही अपनी दुआ में हमेशा याद रखें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। हमसे इसी तरीके से जुड़े रहें। अल्लाह हाफिज़।